हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में आपको यह वताने जारों कि कैसे आप अपने Vivo Y02T Android mobile phone में आप जो है message and sound setting को आपना enable कैसे कर सकते हैं यानि कि on कैसे कर सकते हैं और यह message and sound setting जो है enable करने के बाद यह setting कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में आपको detail में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप यह video को हमें start कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting page open करना है ठीक है setting page को open कर लेजिए अपने mobile phone में setting page में आपको नीचे आना है या आपको यह option मिल जाएगा sound and vibration का इसे आपको select करना है अब इसके अगले page में आपको नीचे आना है अब यह message send sound setting जो है enable होने के बाद इस setting कैसे काम करेगी यह मैं आपको समझा देता हूं दिखे दोस्तों आपके mobile phone में message app होता है इस message app को आप open करिए इस message app के जरिए अगर आप किसी को भी message send करेंगे तो जैसे ही आपका message send हो जाएगा उसी वक्त आपके mobile phone से एक sound की आवाज ठीक है इसके लिए आपको करना क्या है आपको अपने mobile phone का setting page फिर से open करना है starting से ठीक है setting page को open कर लिजे फिर से setting page में आपको सबसे उपर यह option बनता है search icon का इसे आपको select करना है और यहाँ पर आपको search bar में setting का name आपको type करना है message send sound ठीक है इस तरीके से आपको जो है नीचे यह इस तरीकी से यह option दिखाई नहीं देगा इस बात का भी आपको ध्यान रखना है ठीक है तो चलिए वीडियो को आगे continue करते हैं जब यह option नीचे show हो जाता है तो इससे select करना है इससे क्या होता है आपका mobile phone आपको directly setting में लेकर आ जाता है और इस setting को highlight करता है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंड़ने का आपके mobile phone में